जब वो फ्लट लाइट में खेलेंगे तो हालात अलग होंगे पिच एकदम हरा है अभी अभी थोड़ी घास है ओपनिंग बोलोस को इसका फाइदा उठा कर जल्दी कुछ विकेट्स लेने होगे और हमें हेट्स मिला है शुरुआती रंज बनाने के लिए अच्छी विकेट्स हम पहले बैटिंग करेंगे फिल्डिंग टीम ग्राउंड में है ओपनिंग बैट्समेंग भी परविलिन से आ चुके हैं दोनों ही टीम के लाइन अप में कुछ शांदार खिलारी हैं हमें एक रोमा कर दूपनी… में विके कर दो jeśliश्ची कर दोचे हम रहां जाईल does खो tabii कर दो शवर हमें कर दो सकत्य शेरों फिल्याज पीम के विल्याज के णक्ट GEORGE को अचीन, कि जंगा में चज़L fail थोजहें यह देखना होगा कि इन चेंजर से वो क्या हस्री कर पाते हैं साइट बदलने के लिए बॉलर ने रिक्वेस्ट की है यहाँ वो कुछ विशेश करने वाले है विल्डर्स मैदान में अपनी तैयारी कर रहे है विल्डर का बहतरीन थ्रो गेंग बिल्कुल स्टम के पीछे बॉल बैट के बीच लगी और पुस्ते होन ड्राइव कर दिया अच्छी रन्निंग अराम से क्रीस के अंदर वापसी फिल्ड में बतलाओं में कुछ समय लगा समय का सही चैन नहीं किया गेंग फिल्डर कुछ चीरते हुए निकल गई अब बैट्समें के सामने फिल्डिंग में कुछ चेंज़ेंग अब फिल्डर का जबर्दस प्रियास दर्शक बेखाबू हो रहे हैं बल्ले बास के तरफ से शांदार हिट गलाई का लाजवाब स्कमार और की समाप्ति में गेंग को स्टैंड तक पहुंचा गिया बल्ले बास के लिए एक अच्छा वोवर फिल्डर बाल पकड़ने के लिए तैयार हो रहा है आखिर कार एक आसान गैज से उसका विकट लिया नए खिलाडी मैदान में इन्हें पारी के अंतक्तिके रहना होगा बरिया शौट बाउंडरी लाइन के सामने एक बाउंस उन रुनों के साथ बैट्समेन ने शुरुआत की उन्होंने इस बार ओर दी विकेट बॉल करने का फैसला किया है कुछ नया करने के लिए गेंग को मैदान से उठाया गेंग बास के तरफ सब बढ़ी है गेंग बादी और ये गिरा ये गिरा ये काव विकेट आखिर गार एक आसान क्याज से उसका विकेट लिया ये तो नए बले बास हैं लेकिन जिम्मेदारी से स्कोरिंग रेट बढ़ाने की कोशिश कर दो ज् अच्छी रन्निंग अराम से क्रिस के अंदर वापसी बेल्स उड़ने लगी ला जाओ आप बोलिंग लगता है यहां बैस्पन मुसीबत में है बने रहने के लिए महनत ज़रूरी है फिल्डर ने बढ़िया सोजबूज से काम लिया बैट्समिन की अच्छी सोजबूज एक रन लेने में काम्याब उन्होंने इस बार और दिविकेट बॉल करने का फैसला किया है कुछ नया करने के लिए फिल्डर की शानदार फिल्डिंग देखने को मिली बैट्समिन की अच्छी सूजबूज एक रन लेने में काम्याब फिल्डर की दरफ से अच्छी कोशिश बैट्समिन को रोखने के लिए यही जोज हाईम रखना होगा अब तेख पचास रन पूरे करने का बढ़िया आज़ता है फिल्ड में रोमान चक पोशिश गेन को बिल्कुल सिटम के पास फेका ला जवाब फिल्डिंग बैट्समेन रन लेने में नाकाम अच्छी रन निंग अराम से क्रीज के अंदर वापसी बॉलर ने यहां कुछ नया अपन लाने के कोशिश की है बॉल बैट के बीच लगी और उसने ओन ड्राइव कर दिया अच्छी रन निंग अराम से क्रीज के अंदर वापसी ज्यादा रन्स के लिए वो बॉल को आउन साइड पर फ्लिक करते हुए बैट्समेन की अच्छी सूर्गूज एक रन लेने में काम्याब क्या बात है बॉन्डरी के तरफ जाती हुए बाल को चतुराई से रोका क्या बात है बॉन्डरी के तरफ जाती हुए बाल को चतुराई से रोका विल्डर्स मैदान में अपनी तयारी कर रहे हैं जबरदस्ट फिल्डिंग एक अच्छे थ्रों के साथ बॉल को वापर स्टेम के पीछे भेका अब एक लेक स्पिनर को मैदान में उता रहा है अच्छी रन्निंग अराम से क्रीस के अंदर वापसी क्या बात है बॉन्डरी के तरफ जाती हुए बाल को चतुराई से रोका आखिर में फिल्डर की बहतरीन कोशिश पैट्समेन की अच्छी सूजबूज एक रन लेने में काम्याब लाजवाब फिल्डिंग बैट्समेन रन लेने में नाकाम्याब फिल्डर का जबर्दस प्रियाज दर्शक बेखाबू हो रहे हैं जमय का सही चैन नहीं किया बड़ा लक्ष बैट्समेन को हर मुम्किन कोशिश कड़ी होगी मैज जीतने के लिए के लिए जीतने को मैदान से उठाया बाउंटी लेंग के सामने एक बाउंस आखिर में फिल्डर की बेहतरीन कोशिश बैट्समेन की अच्छी सूर्दूज एक रन लेने में काम्याब वाँ क्या शॉट है दर्शक दिवाने हो रहे हैं अब उठा दिया सिक्सर के लिए वोने शॉट इस बार उसने अच्छी तरह डिफेंस किया लाजवाब फिल्डिंग बैट्समेन रन लेने में नाकाम दो रन क्या बात है पहला रन मुश्किल से तो ले लिया लेकिन दूसर रन बल्ले बास के लिए एक अच्छा वोवर कीपर के लाजवाब स्टंपिंग लेकिन बैट्समेन ने क्रीज के अंदर अपने पेर खीच लिये थे बहुत ही शांदार शॉट है बॉल अब स्टैंड के तरफ उट्टी भी जा नहीं है समय का सही चैन नहीं किया गेंज फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई बड़ी है शॉट एक बाउंज और फिंस के ऊपर गेंज को सीधा स्टैंड तक पहुंचा दिया लगता है यह बहुत बड़ा शॉट है एक चुनोटी देने वाला टोटल बनाने के लिए उन्हें अच्छी पाट्रश्यक तयाद कर दिए होगी बल्ले बास की तरफ से शांदार हिंट अब की बार बाल को नीचे से उठाया और आखरी बाल पर सिक्सर बहुत ही बेकार वावर था कि स्पिन बालिंग करने का समय आ गया है अब आप स्पिनर बालिंग करेंगे वो बाल को बड़े घर से देखा और मैंना की वील्डर की तरफ से बड़िया कोशिश डायरेक्ट ही अब वो बाल बाल बचे है बहुत ही शांदार शॉट है बरिया शॉट बैट्समेन ने सही समय पर लगाया क्या बात है बाउनरी की तरफ जाती हुई बाल को चदुराई से रोका फिल्डर ने बढ़िया सूजबूज से काम लिया बैट्समेन की अच्छी सूजबूज एक रन लेने में काम्याब फिल्ड में रोमान चक कोशिश गेम को बिल्कुल सिटम के पास भेका बल्ले वाजूं का रन रेट कम करने के लिए ही मीडियम पेसर का इस्तमाल कर रहे हैं कलाई का अच्छा इस्तमाल किया बैट्समेन ने और उसने ऑन साइट के तरफ बाल को खुमा दिया दो रन क्या बात है पहला रन मुश्किन से तो ले लिया लेकिन दूसरा रन बहुत तेजी से लिया फिल्डर्स मैदान में अपनी तैयारी कर रहे हैं गेन फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई गेन को सीथा स्टैंड तक पहुँचा दिया बहुत बढ़िया बारी में दोनों को एक दूसरे का साथ देदे देखकर बहुत ही अच्छा लग रहा है वाह क्या शॉट है दर्शक दिवाने हो रहे हैं सोच भी नहीं सकते वैसी पावर हिटिंग एक स्विंग और एक मिस बैट्समेन की खिश्मन दे साथ दिया पावलर ने बैट्समेन को इस डिलिवरी से मात दी यह मुकाबला समापती की और और गेन बास मैट डिसेडिंग और भेखना शुरू कर रहा है फिल्डर ने गेन को आते देख लिया फिल में अच्छी कोशिश फिल्डर बाल पकड़ने के लिए तैयार हो रहा है गेन फिल्डर को चीरते हुए निकल गई समय का सही चैन नहीं किया पचास रन बनाने के इतने करीब लेकिन आउट हो गए फिल्डर ने बहुत बड़ी है क्याच लिया फिल्डर में अपनी तैयारी कर रहे हैं गेन फिल्डर को चीरते हुए निकल गई अनुखे शॉट से अपनी टीम को जीत दिलाई जीतने वाली टीम का लाजवा प्रतश्यन रहा नतीजे देखकर उनरे बहुत खुशी होगी यह धान वाल गई